हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं जो अगला टी टेन का मैच आज खेला जाएगा RIW vs LIT के बीच में। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं दोनों ही टीमों का। दोस्तों वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना मोटिवेशन के लिए, सपोर्ट के लिए, और दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना ताकि आपको सारी जानकारी सही तरीके से मिल पाए। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं दोस्तों तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे दोस्तों आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है दोस्तों, इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा दोस्तों और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया Stats पसंद आता है तो वीडियो को एक बार लाइक से स्टार्ट करना दोस्तों, और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। भाइयों यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ना आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना जरूरी है क्योंकि आफ्टर टॉस आपको फाइनल टीम यहीं पे मिलेगा दोस्तों, तो एक बार जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे लिंक आप मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पे लिंक मैंने आपको पिन कर दिया है, आप क्लिक करके आसानी से ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए अब Stats की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये जो मैच रहेगा ये पहला मुकाबला एक बजे और दूसरा मुकाबला तीन बजे आपको देखने को मिलेगा। ग्राउंड वही रहने वाला है, ठीक है, सारे के सारे मैचेस एक ही ग्राउंड पे हो रहे हैं और लगभग आपको यहाँ पे 100 110 के आसपास एक एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएगा जो अभी तक हुआ है, ठीक है। बाकी RIW के अगर टीम के बारे में बात करते हैं दोस्तों तो अभी तक इस टीम ने छः मैचेस खेला है, जिसमें से तीन मैचेस जीता है और तीन मैच लॉस करते हुए आए हैं इस टूर्नामेंट के अंदर, ठीक है। लेकिन LIT के जो टीम है भाइयों, अभी तक इस टीम ने पांच मैचेस खेला है और पांच के पांचों मैचेस लॉस करते हुए आए हैं। रिकॉर्ड्स की माने तो ये मुकाबला दोस्तों जीतने के चांसेस RIW के ज़्यादा हैं। ये मुकाबला दोस्तों RIW की टीम जीत सकते हैं, ठीक है। सत्तर से अस्सी परसेंट चांस है कि RIW की टीम ये मुकाबला जीतेंगे। चलिए अब बैटिंग ऑर्डर पे ध्यान देते हैं। वकास खान दोस्तों आपको ओपन करते हुए खिलाड़ी देखेंगे। पहले मैच के अंदर ओपन किए थे, तेईस रन स्कोर करा है, इसमें एक ओवर का बॉलिंग में कोई विकेट नहीं मिला है। फिर तीन रन बनाए थे, इसमें भी कोई विकेट नहीं मिला। फिर फर्स्ट राउंड पे इनको भेजा गया। स्टार्टिंग के पहला मैच बढ़िया था, दूसरा मैच थोड़ा जल्दी आउट हुआ था दोस्तों, इस वजह से इनको एक नंबर पे भेजा गया था, जहां पे जीरो रन पे आउट रहा था। और उसके बाद अगर आप बैटिंग ऑर्डर में देखेंगे तो बहुत नीचे इनको धकेल दिया गया, सात नंबर पे भेजा गया, जहां पे दो रन बनाए थे, हालांकि दो ओवर का बॉलिंग में दो विकेट निकाले थे। एक चीज आप नोटिस करना जो सिमिलर है हर एक मैचेस में हुआ है, वो है कि बॉलिंग, इनका बॉलिंग दो ओवर का फिक्स रहता है इनका, देख सकते हैं दोस्तों बढ़िया बॉलर है। बाकी बैटिंग ऑर्डर इनका ऊपर नीचे होते रहता है, कभी फर्स्ट राउंड पे भेजा गया, देख सकते हैं उसको वापस से फर्स्ट राउंड में इनको बुलाया गया। और लास्ट मैच के अंदर नौ रन स्कोर कराया, दो ओवर बॉलिंग किया था, कोई विकेट इनको नहीं मिला था। लेकिन अभी तक छह मैचेस के खेले गए में देखोगे ओवरऑल इन्होंने 41 रन बना के तीन विकेट अपने नाम करा है। वही प्रिंस धीमन का रिकॉर्ड देखेंगे तो ये ओपन करेंगे, राइट हैंड बैट्समैन है दोस्तों, ओपनर बैट्समैन, और दो बार इनका भी फिक्स है। लास्ट मैच के अंदर 74 रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। टोटल छह मैच के अंदर 296 रन बना के दोस्तों छह विकेट इन्होंने निकाल चुका है। बाकी कैशियर का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर छह रन, फिर यहाँ पे ग्यारह रन स्कोर करा है। बाकी यहाँ पे दोस्तों अताकार खान का रिकॉर्ड देखते हैं तो फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर बारह रन प्लस एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर यहाँ पे तीन रन प्लस तीन विकेट, फिर एक रन प्लस एक विकेट, फिर फिर पाँच रन प्लस एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर एक विकेट। ओवरऑल देखोगे छह मैच के अंदर ट्वेंटी वन रन बना के सात विकेट अपने नाम कर चुका है। जो बॉलिंग के मामले में देखोगे तो ये भी बहुत बेहतरीन गेंदबाज है। स्टार्टिंग के जो तीन प्लेयर हैं दोस्तों, इनको अपने टीम के अंदर जरूर ट्राई करना है आपको। करमजीत सिंह सेकेंड डाउन पे खेलेंगे दोस्तों, इनका दो ओवर फिक्स रहता है। अभी तक छह मैच के अंदर बीस रन बना के छह विकेट निकाल चुके हैं। बहुत इंपॉर्टेंट गेंदबाज है दोस्तों, इनको ट्राई करना। इमरान हुसैन पहले मैच के अंदर थर्ड डाउन पे खेला था, जीरो रन बनाए थे, फिर छह रन, फिर यहाँ पे सात रन स्कोर करा है। अभित जेप्ट पहले मैच के अंदर तीन रन, फिर यहाँ पे एक रन, फिर यहाँ पे एक रन। वहीं असीम का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों, पहले मैच के अंदर जीरो रन, फिर चार रन, फिर तेईस रन, फिर यहाँ पे दस रन। बाकी यहाँ पे गुजरात सिंह का रिकॉर्ड उतना बेहतर है नहीं, आप इनको ड्रॉप करते हुए चलेंगे, अभी तक बैटिंग बॉलिंग करा नहीं है। रामजोल रामजोत ग्रेवाल का रिकॉर्ड दोस्तों, ये जो प्लेयर है ए रमनजोल रमनजोत रमनजोत ग्रेवाल, ये पहले मैच के अंदर देखेंगे तो एक ओवर का बॉलिंग करा था, एक विकेट निकाल लेते, फिर दो विकेट, फिर फ्लॉप रहा था और लास्ट मैच के अंदर एक रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। टोटल चार मैच के अंदर चार विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। बाकी मोहम्मद मसूद पहले मैच के अंदर तेरह रन स्कोर करा है, फिर यहाँ पे इक्कीस रन, फिर पंद्रह रन, फिर यहाँ पे पच्चीस रन। टोटल चार मैच के अंदर दोस्तों सेवेंटी फोर रन अभी तक स्कोर कर चुका है। बाकी शकीब मोहम्मद पहले मैच के अंदर दो विकेट, फिर दो विकेट निकाला हुआ है, दो ही मैचेस खेला है, फास्टर गेंदबाज है, लेकिन दोनों मैच के अंदर दो दो विकेट इनको मिला है दोस्तों। बाकी सजाद इकबाल पहले मैच के अंदर छह रन को विकेट नहीं मिला, फिर आठ रन, फिर फ्लॉप रहा था। टोटल तीन मैच के अंदर चौदह रन अभी तक स्कोर करा है। अब देखो यहाँ तक तो था प्लेइंग इलेवन, लेकिन स्टार्टिंग ओवर पे दोस्तों आपको प्रिंस धीमन और यहाँ पे अदाकार खान, ये दो गेंदबाज आपको स्टार्टिंग ओवर पे गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, पहला और दूसरा ओवर डालेंगे। बाकी डेथ ओवर में दोस्तों वकास खान और प्रिंस धीमन, ये दो गेंदबाज दोस्तों आपको डेथ ओवर पे, यानी कि यहाँ पे दोस्तों नौवां और दसवां दसवां ओवर आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे, ठीक है, बढ़िया गेंदबाज है। बाकी बेंचेस में आपको नजर आने वाले हैं एहसान, इनका यहाँ पे इनका रिकॉर्ड देखेंगे मोहम्मद अजीम, यहाँ पे असीम असीम मकबूल, सकीम जेब्ट और यहाँ पे तौसीफ अहमद। ये जो चार पांच प्लेयर्स हैं जो कि आज आपको बेंचेस में नजर आएंगे, जिनका भी रिकॉर्ड्स दोस्तों मुझे टी टेन फॉर्मेट का मिला है, मैंने सारी चीज़ें लिख दिया है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो ये सारे रिकॉर्ड्स है RIW का, इसमें से आपको जो भी बेटर लग रहा है RIW की टीम इस मैच के अंदर फेवरेट रहने वाला है हमारा, क्योंकि ये मुकाबले जीत सकते हैं दोस्तों ये आज का। बाकी LIT की टीम जो कि बहुत कमज़ोर टीम है, इसमें आपको फूक फूक के प्लेयर्स को अपनी टीम के अंदर लेने होंगे।
जैसे कि पहला मुकाबला अगर आप देखेंगे तो LIT की टीम उमर मोहम्मद ओपन करा था, ठीक है। अभी तक के खेले गए चार मैच के अंदर इन्होंने ओपन करा है, सत्ताईस रन स्कोर करा है। पहले मैच के अंदर सात रन, फिर एक रन, फिर पाँच रन, फिर यहाँ पे पंद्रह रन स्कोर करा है। ये टीम के ओपन करा है। इनके साथ ओपन करने के लिए मोहसिन राजा आते हैं जो कि दस रन स्कोर करा है, फिर सत्रह रन, फिर यहाँ पे एक, एक रन, फिर यहाँ पे दो रन, फिर ग्यारह रन। पांच मैच के अंदर अभी तक इन्होंने फोर्टी वन रन स्कोर करा है। अली सजाद पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए एक रन, फिर थर्ड डाउन पे खेलते हुए छब्बीस रन उन्होंने स्कोर करा है। मोहम्मद अबू फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर सात रन, फिर यहाँ पे नौ रन, फिर दोस्तों यहाँ पे पाँच रन स्कोर करा है। तीन मैच के अंदर टोटल ट्वेंटी वन रन बनाया हुआ है। इरफान अहमद पहले मैच के अंदर पाँच रन बनाए थे, कोई विकेट, पाँच रन बना के एक विकेट निकाला था दो ओवर का बॉलिंग में। फिर दोस्तों आठ रन, फिर दो रन प्लस एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर चौबीस रन स्कोर करा है। ओवरऑल इनकी इसी प्रकार देखेंगे तो इनका स्कोर उनतीस रन प्लस दो विकेट हो जाता है। बाकी एहसान राजा पहले मैच के अंदर फ्लॉप, फिर फ्लॉप, फिर यहाँ पे दोस्तों एक रन, फिर यहाँ पे जीरो रन, फिर यहाँ पे दोस्तों जीरो रन। इनका रिकॉर्ड उतना बेहतर है नहीं, आप इस खिलाड़ी को ड्रॉप करते हुए चलेंगे। नवीद रियाज पांच मैच के अंदर उनतीस रन प्लस दो विकेट निकाला है, right hand right hand batsman plus faster गेंदबाज है दोस्तों, लेकिन सफलता उतना इनको मिला नहीं है। जोहर खान इंपॉर्टेंट रहेंगे, आप इनको ले सकते हैं अपने टीम के अंदर। चार मैच के अंदर अभी तक छह विकेट निकाल चुके हैं, ये फास्टर गेंदबाज है, वो भी दो ओवर इनका फिक्स रहेगा। सजाद अहमद फास्टर गेंदबाज ये भी है, चार मैच के अंदर सैंतीस रन बना के दोस्तों पांच विकेट निकाला हुआ है, इनको भी अपने टीम के अंदर लेना है आपको। हसीबुल्ला पहले मैच के अंदर सात रन, फिर एक रन, फिर फ्लॉप रहा था। उस्मान मोहम्मद चार मैच के अंदर सत्रह रन बना के दोस्तों एक विकेट निकाला हुआ है। बाकी इम यहाँ पे इमदाद खान का रिकॉर्ड देखेंगे, दो मैच के अंदर तीन विकेट निकाला है, फास्टर गेंदबाज ये भी है। जुनैद अफजाल पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर एक चौदह रन प्लस एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था। बाकी राशिद मोहम्मद का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर तेरह रन बनाए थे, फिर फ्लॉप रहा था लगातार मैचेस के अंदर। अदनान को ड्रॉप करना, यहाँ पे दोस्तों ताला महमूद और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे इयाजुल हक, ये तीन प्लेयर जो है आप इन तीनों को ड्रॉप करते हुए चलेंगे इस मैच के अंदर। अब देखो स्टार्टिंग ओवर पे सजाद अहमद और यहाँ पे नवीद रियाज, ये दो गेंदबाज दोस्तों आपको स्टार्टिंग ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। वही डेथ ओवर की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे सजाद अहमद, यहाँ पे जुनैद अफजल, ये दोनों ही प्लेयर्स हैं जो कि आपको डेथ ओवर पे भी बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। यानी कि स्टार्टिंग का पहला दूसरा ओवर यही करेंगे और आठवां और नौवां ओवर भी आपको यही बॉलर करते हुए आपको दिख जाएंगे। मतलब इंपॉर्टेंट गेंदबाज है, LIT के टीम की तरफ से मिस नहीं करना है अपने टीम के अंदर। बाकी बेंचेस में कुछ खिलाड़ी हैं जैसे अली सज्जाद, यहाँ पे दोस्तों हरप्रीत सिंह, ताला महमूद, यहाँ पे दोस्तों इजाजुल हक और यहाँ पे अदनान और यहाँ पे जुनैद अफजाल, औशिम और यहाँ पर राशिद महमूद, ये कुछ प्लेयर्स जो कि आज आपको बेंचेस में नजर आएंगे LIT के टीम की तरफ से। बाकी सारे प्लेयर्स का लगभग सेम बैटिंग ऑर्डर दोस्तों इस मैच के अंदर मिलने वाला है। तो बैटिंग ऑर्डर देखो, फॉर्म को, फॉर्मेट को देखो दोस्तों, प्लेयर्स का फॉर्म क्या चल रहा है इसको ध्यान में रखते हुए यहाँ से अगर आप चाहें तो टीम आप इजी बना सकते हैं। हालांकि टीम एक बार आप देख लो जो मैंने क्रिएट किया हुआ है, सारी इन्फॉर्मेशन को देखते हुए आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा।
शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से दोस्तों। यहाँ पे मोहम्मद मसूद को ट्राई करेंगे। चार मैच के अंदर इन्होंने 74 रन स्कोर कराया दोस्तों, और ये जो खिलाड़ी है टीम के आपको फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड पे लगभग खेलते हुए दिख जाएंगे। लास्ट मैच के अंदर सेकंड राउंड पे खेलते हुए पच्चीस रन इन्होंने स्कोर करा है। ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, इनको ट्राई करेंगे। बैटिंग में दोस्तों तीन बैट्समैन को मैंने लिया हुआ है। एम राजा बेस्ट रहेगा LIT के टीम की तरफ से। एम राजा जो है दोस्तों पाँच मैच के अंदर अभी तक फोर्टी रन स्कोर करा है। ये भी दोस्तों बहुत सारे मैचेस में ओपन भी करा है और दोस्तों फर्स्ट राउंड पे भी खेला है, ये चीज़ ध्यान रखना है। बढ़िया प्लेयर है, मैं इनको ट्राई करूंगा। के सिंह को मैं ट्राई करने वाला हूं। के सिंह आपको दोस्तों RIW के टीम की तरफ से नजर आएंगे। करमजीत सिंह छह मैच के अंदर अभी तक बीस रन बना के छह विकेट इन्होंने निकाल चुका है, मतलब बॉलिंग भी करते हैं और टीम का मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन भी है। एम अबू को ट्राई करेंगे दोस्तों। एम अबू भी अच्छा प्लेयर है और अभी तक खेले गए मैचेस में बढ़िया परफॉर्म करा है। सबसे अच्छी बात है कि टीम के ये ओपन करने के लिए आते हैं और लास्ट मैच के अंदर पाँच रन ही स्कोर करा था, लेकिन ओवरऑल तीन मैच के अंदर इक्कीस रन बनाया हुआ है। ये तीनों खिलाड़ी जो तो दोस्तों मुझे काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है। हालांकि आई अहमद लास्ट मैच के अंदर खेले नहीं है। अगर ये LIT के टीम की तरफ से लास्ट मैच के अंदर खेला नहीं है, लेकिन अगर ये खेलते हैं ना तो ध्यान रखना ये आपको दोस्तों फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए दिख जाएंगे। प्लस बहुत सारे मैचेस में दोस्तों बॉलिंग भी करा है। बाकी ऑलराउंडर में दोस्तों मैंने चार ऑलराउंडर को लिया हुआ है। कैप्टनसी के लिए पी धीमन तो बेस्ट हैं ही। बाकी है एस मोहम्मद को भी मैंने ट्राई किया हुआ RIW की टीम की तरफ से। बाकी जे खान और यहाँ पे एम रियाज, ये टोटल चार प्लेयर जो देख रहे हैं ना, बल्लेबाजी के साथ साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। इन चारों को अपनी टीम के अंदर जरूर ट्राई करना है। बॉलिंग में दोस्तों मैंने तीन बॉलर को लिया हुआ। एस अहमद अपने स्पेल के दो ओवर फिक्स है इनका। आर वकार खान भी टीम के बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी करते हैं दोस्तों। बाकी एम इकबाल खान को मैं ट्राई करूंगा, ये भी टीम के डेथ ओवर गेंदबाज है। बाकी टीम प्रीव्यू अगर आप मेरा देखते हैं तो कुछ इस प्रकार का है। कैप्टनसी के लिए दोस्तों प्रिंस धीमन बेस्ट है। वाइस कैप्टनसी के लिए इकबाल खान को मैं ट्राई कर रहा हूँ। ये जो खिलाड़ी है ना दोस्तों, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। कैप मतलब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए मैंने कहा था आपको कि इनको ट्राई करेंगे। और रीज़न क्या है कि ये बॉलिंग के बॉलिंग तो करते हैं, दो बार फिक्स है इनका, साथ ही साथ यहाँ पे मतलब मिडिल ऑर्डर पे बैटिंग भी करने के लिए आ जाते हैं, इस वजह से ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी आपके पास दो चार ऑप्शन है, जैसे कि काफ़ी लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे एस मोहम्मद को ट्राई कर रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना ये दो मैचेस खेला है, दोनों मैच के अंदर दो दो विकेट निकाले थे, फास्टर गेंदबाज है। इस हिसाब से अगर आप लेना चाहते हैं ले सकते हैं, लेकिन बैटिंग अभी तक दो मैचेस के अंदर नहीं करा है। मैं कहूँगा दोस्तों आप इस टीम को भी आप लोग सेव कर लो। अगर एक दो प्लेयर चेंजेस करना चाहते हैं तो मैंने रिकॉर्ड्स दिखाया ही आपको, एक दो प्लेयर अपने साइड से चेंज कर सकते हैं वीडियो के हेल्प से। बाकी लाइनअप का वेट करना, अगर मेरे टीम में अगर एक दो प्लेयर चेंज होता है आफ्टर टॉस तो मैं आपको फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। तो टेलीग्राम ग्रुप से आपको जुड़े रहना है दोस्तों। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करना और चैनल पे बने रहना। शुक्रिया।